सब कुछ भुलाकर ईशान और शांतनु ईशा का ख्याल रखेंगे। हत्यारे का पता लगाएगी सभी। गुम है किसी के प्यार में का लेटेस्ट एपिसोड काफ़ी मज़ेदार होगा, जहाँ निशिकांत गुस्से में हत्यारे को बुला रहा है और उसे गोली न चलाने के लिए कह रहा है। खैर, अब यशवंत राव और सुरेखा को ईशान को खोने का डर। गुम है किसी के प्यार में के लेटेस्ट ट्रैक में हम देखते हैं कि सभी भोसले कॉलेज में हुए सभी भ्रष्टाचारों की रिपोर्ट दिखाने के लिए भोसले के घर जाती हैं। दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि ईशान सच्चाई स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है और हम देखते हैं कि पुलिस यशवंत राव निमाई बाली को अपने साथ ले जाती है, लेकिन ईशान शक्ति अरोड़ा स्थिति को संभालने के लिए पुलिस के साथ जाता है। इस बीच हम देखते हैं कि निशिकांत गुस्से में हत्यारे को बुला रहा है और उसे गोली न चलाने के लिए कह रहा है। खैर, अब यशवंत राव और सुरेखा को ईशान को खोने का डर सता रहा है। हमें इंतज़ार करना होगा और देखना होगा कि यशवंत राव इस मोड़ को कैसे संभालते हैं। दूसरी तरफ़ डॉक्टर सभी भाविका शर्मा को फ़ोन करता है और बताता है कि ईशा मानसी साल्वी की जान खतरे में है। गुम है किसी के प्यार में के अपकमिंग ट्रैक में हम देखते हैं कि सभी भाविका शर्मा हर सच्चाई को उजागर करने के लिए भोसले के जाने का फैसला करती है। वह आधी रात को वहाँ पहुँचती है, लेकिन ईशान उसे देख लेता है और उसे गिरफ़्तार करने के लिए पुलिस को बुलाता है। उसका दावा है कि वह वहाँ महत्वपूर्ण दस्तावेज़ लूटने के लिए आई थी। बाद में यह संभव हो सकता है कि ईशान शक्ति अरोड़ा खुद सच्चाई का पता लगाने की कोशिश करेगा और एक बार जब उसे पता चल जाए कि वास्तव में ये क्या हो रहा है तो वह सभी का पक्ष लेगा और उसका समर्थन भी करेगा। गुम है किसी के प्यार में कि फ्यूचर के ट्रैक में हम देख सकते हैं कि ईशा मैम मानसी सालवी को कोमा में चली जाती है और उसे अपने परिवार की ज़रूरत होती है। ईशान ईशा को अपने घर ला सकता है और उसका ख्याल रख सकता है। जल्दी ही ईशान को यशवंत राव और सुरेखा के बारे में सच्चाई पता चल जाएगी। यह संभव भी हो सकता है कि गुम है किसी के प्यार में का आने वाला ट्विस्ट आखिरकार ईशान को उसकी माँ से दोबारा मिलवा दे। गुम है किसी के प्यार में सबसे लोकप्रिय हिंदी टीवी शो में से एक है और दर्शकों को ईशान और सभी उर्फ़ शक्ति अरोड़ा और भाविका शर्मा के बीच की प्यारी केमिस्ट्री पसंद है। नवीनतम ट्रैक में बहुत मनोरंजक होने के साथ साथ नाटकीय भी है, क्योंकि अब सच्चाई सामने आने और माँ और बेटे के पुनर्मिलन का समय आ गया है। क्या शांतनु भी अपनी पत्नी की देखभाल करने आएँगे या अपने परिवार की मजबूरी के कारण उसे तलाक के कागजात दे देंगे? बीते एपिसोड में हम देखते हैं कि सभी भाविका शर्मा अपनी ईशा मैम की देखभाल करती है और हम देखते हैं कि ईशान उसे देखने आता है और सभी उसका सम्मान करती है और उसे समझाती है कि वह अपनी आई से प्यार करे और उसका सम्मान करे। एक बार फिर ईशान और सभी के बीच प्यारी नोकझोंक देखने को मिल रही है। दूसरी तरफ़ यशवंत राव निमाई वाली और सुरेखा भोसले डर जाते हैं और ईशान शक्ति अरोड़ा को उसकी आई से मिलने से रोकते हैं। लेकिन ईशान कहता है कि वह अपनी ज़िम्मेदारी निभाएगा और अपनी माँ से मिलने जाएगा। खैर, आखिरकार सभी को पता है कि ईशा मैम को भोसले कॉलेज में हुए घोटाले के हर सच्चाई पता है और वह उससे वादा करती है वह असली अपराधी को पकड़ लेगी। हम देखते हैं कि पुलिस भोसले के घर का निरीक्षण करने आई थी और सभी भी रिपोर्ट लेकर आई थी। तो दोस्तों, कैसी लगी न्यू अपडेट हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। और हाँ दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।